अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं Halwai Style samosa बनाने की रेसिपी। और आज हम आपके साथ जो है फ्रेंड्स कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे जिससे जो समोसे हैं फ्रेंड्स वो हलवाई स्टाइल बन के रेडी होते हैं। और यहाँ पे आज हम जो है एक होममेड मसाला बनाएंगे जो समोसा मसाला है फ्रेंड्स, जिससे समोसे का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जो है समोसे का डव बना लेंगे। समोसे का डव बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कप maida लिया है, उसमें हमने हाफ़ tablespoon जो है वो सॉल्ट ऐड किया है। फिर हमने जो है यहाँ पे अजवाइन ली है। अजवाइन को इस तरीके से हाथों से अच्छे से मसल के जो है हमने आटे में ऐड कर लेना है। अजवाइन से जो है फ्रेंड्स, अजवाइन से समोसे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब हमने यहाँ पे जो है वो घी ऐड करना है। यहाँ पर आप चाहो तो ऑयल भी ऐड कर सकते हो। टू tablespoon ghee ऐड किया है हमने और हमने आटा और घी को जो है इसी तरीके से ऐसे ही मिक्स करना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको जो है ऐसे ही मिक्स किया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, जब हमने इसको घी के साथ मिक्स किया तो ये इस तरीके से इसका शेप बनना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से जब ये अपनी शेप जो है वो होल्ड कर ले, इस तरीके से जब ये अपनी शेप होल्ड कर ले तब हमने इसमें जो है वो पानी ऐड करना है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके जो है हमने इसको एक हार्ड डव बनाना है हमने। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो है आटे को आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। अब हमने और चलिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे जो है समोसे के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं, जिसमें हमने वन tablespoon धनिया, वन tablespoon सौंफ और वन tablespoon ज़ीरा ऐड किया है। और सारी चीज़ों को जो है हम अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है। जब ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए और जब ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमने जो है इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, जब मसाला अच्छे से ठंडा हो जाए तब हमने इसका एक पाउडर बना लेना है। और आप चाहो तो मिक्सर के ग्राइंडर में भी जो है इसका पाउडर बना सकते हो, लेकिन हमने यहाँ पे जो है इसको ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से इसका टेक्सचर चाहिए हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसका टेक्सचर चाहिए हमें। और चलिए फ्रेंड्स, अब हम जो है समोसे के लिए स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो समोसे की स्टफिंग के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है ऑयल, मटर, उबले हुए आलू, अदरक लहसुन का पेस्ट, ग्रीन चिली पेस्ट और ये कुछ स्पाइसेस है फ्रेंड्स। यहाँ पर सबसे पहले एक पैन में जो है हमने टू tablespoon oil ऐड करना है। और जो मसाला हमने रेडी किया है फ्रेंड्स, समोसे का मसाला हमने इसमें ऐड करना है। टू tablespoon samosa मसाला हम इसमें ऐड करेंगे।
और लो फ्लेम पर जो है हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमने यहाँ पे ग्रीन चिली पेस्ट और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमने यहाँ पे मटर ऐड किया है इसमें। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये कुछ स्पाइसेस है फ्रेंड्स, जिसमें salt, turmeric, black pepper powder, अमचूर पाउडर और रेड चिली पाउडर है और हल्दी पाउडर है। और यहाँ पे हमने उबले हुए आलू को जो है वो अच्छे से मैश करके इसमें ऐड कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें और कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। ये जो स्टफिंग है ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बन के रेडी होती है फ्रेंड्स। ये जो आलू की स्टफिंग है फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होती है फ्रेंड्स। अब हमने क्या करना है, इसको जो है वो ठंडा होने के लिए रख देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो आटा है फ्रेंड्स वो भी अच्छे से जो है वो सेट हो गया है। अब हमने इसको जो है वो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से इक्वल पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड कर लेना है और इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेने हैं हमने। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने छोटे-छोटे से बॉल्स बना लिए हैं। और फ्रेंड्स, एक कप maida में जो है वो आठ समोसे बन के रेडी होते हैं। और अब हमने यहाँ पे जो है जिस तरीके से हम रोटी बेलते हैं फ्रेंड्स, उसी तरीके से हम यहाँ पे एक पतली सी जो है वो रोटी बेल लेंगे फ्रेंड्स। अगर हम मोटी रोटी बेलते हैं फ्रेंड्स तो जो हमारे समोसे हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने इस तरीके से ये देखिए पतली रोटी बेल लेनी है। अब हमने इसको जो है वो कट कर लेना है। दो इक्वल पार्ट्स में हमने इसको कट कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स। और अब हमने यहाँ पे जो है वो samosa बना लेना है। ये देखिए यहाँ से हमने इसको इस तरीके से फ़ोल्ड करना है और दूसरा साइड भी हमने इस तरीके से फ़ोल्ड करके हाथों से जो है इसको इस तरीके से प्रेस करना है फ्रेंड्स। ये देखिए, और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से हल्के हाथों से इसको जो है वो प्रेस करना है। और ये देखिए अब हमने यहाँ पे आलू की स्टफिंग जो है इसमें ऐड कर लेना है। वन tablespoon आलू की स्टफिंग हम इसमें ऐड करेंगे। और जैसे हलवाई स्टाइल समोसे होते हैं फ्रेंड्स, उस तरीके से हमने यहाँ पे समोसे बनाना है, जिसके लिए हमने ये जो किनारा है फ्रेंड्स, उसके एक किनारे को हमने दूसरे किनारे पर इस तरीके से जो है वो सेट कर लेना है और हाथों से हमने हल्के हाथों से इसको प्रेस करना है।
और आप चाहो तो फॉक का भी यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको हल्के हाथों से प्रेस करना है, जिससे ये जो है वो अच्छे से सेट हो जाता है। ये जो है वो अच्छे से सेट हो जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हलवाई स्टाइल हमारा समोसा जो है वो रेडी है। अब हम आपको और एक बना के दिखाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ये जो एक साइड है उसको हमने इस तरीके से फोल्ड कर लेना है पहले, और दूसरे साइड को इस तरीके से उसके ऊपर रखना है फ्रेंड्स। ये देखिए, और इस तरीके से हमने हल्के हाथों से जो है उसको ये देखिए प्रेस करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने हल्के हाथों से इसको प्रेस कर दिया। और अब हम इसमें जो है वो आलू की स्टफिंग ऐड करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसके आलू की स्टफिंग ऐड की। और अब हमने इसके एक किनारे को दूसरे किनारे पर ये देखिए इस तरीके से सेट कर लेना है और हाथों की मदद से जो है वो इस तरीके से हमने इसको प्रेस करना है। और फॉक से हम इसको जो है, फॉक से हम इसको इस तरीके से हल्के हाथों से प्रेस करेंगे, जिससे हमारा हलवाई स्टाइल जो है वो समोसा बनके रेडी होता है फ्रेंड्स। ये देखिए, अब हमने सारे समोसे बना लिए हैं फ्रेंड्स। और समोसा बनाते वक्त जो है हमने समोसे को जो है वो एक कॉटन के कपड़े से ढक के रखना है फ्रेंड्स, जिसकी वजह से समोसे जो है वो हार्ड नहीं होते हैं, समोसे हार्ड नहीं होते हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम एक पैन में जो है वो ऑयल ले लेंगे और हाई फ्लेम पर हमने समोसे को जो है वो पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है फ्रेंड्स। और जब समोसे का एक साइड अच्छे से फ्राई हो जाए तभी हमने इसको जो है वो पलट कर दूसरी साइड से भी इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। और पाँच मिनट हमने इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करना है और 10 से 11 मिनट हमने इसको लो फ्लेम पर फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। लो फ्लेम पर फ्राई करने से समोसे जो है वो हलवाई स्टाइल बन के रेडी होते हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जब समोसे गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी हमने समोसे को निकाल देना है और इसी तरीके का टेक्सचर हमें चाहिए। समोसे को गोल्डन ब्राउन होने तक हमने जो है वो फ्राई कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, और अब हमने हाई फ्लेम पर पाँच मिनट समोसे को अच्छे से फ्राई कर लेना है और 10 से 11 मिनट जो है वो लो फ्लेम पर फ्राई करना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने यहाँ पे एक प्लेट में जो है वो टिश्यू पेपर ले लिया है और टिश्यू पेपर पर जो है हम सारे समोसे निकाल लेंगे। और समोसे में जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है फ्रेंड्स, वो टिश्यू पेपर में जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। टिश्यू पेपर जो है वो एब्जॉर्ब कर लेता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे हलवाई स्टाइल टेस्टी delicious समोसे बनके रेडी हैं।
और अब हम इसको सर्व करते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए गर्मा गर्म समोसे। यहाँ पे हमने जो है इमली की खट्टी मीठी चटनी, पुदीने की चटनी और टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है फ्रेंड्स। और अगर आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और ये समोसे जो है फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बन के रेडी हुए हैं फ्रेंड्स। और खाने में भी इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा था फ्रेंड्स। और एक बार जो है आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस हलवाई स्टाइल समोसे बन के रेडी होते हैं। और आज की ये सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और आप भी इस रेसिपी को जो है वो ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और ऐसे ही नई रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.